यह है Redmi Watch 2 Lite, एक और smartwatch, यह built-in GPS के साथ में आता है, आपके heart rate को continuously monitoring कर सकता है, SPO2 को भी यह continuously monitoring कर सकता है, of course specific intervals पर, और इसका pricing है 4999 रुपीज, तो चलिए, सबसे पहले इसकी quick unboxing करते हैं, उसके बाद में आपको यह जो watch है, इसके बारे में अधिक जानकारी देने वाला हूँ, देखते रहे हैं, यह है Xiaomi का नया smartwatch, Redmi Watch 2 Lite, इसका pricing है 4999 रुपीज, और यह है box pack, वैसे जो key specs है, वो box के पीछे mention किया हुआ है, मैं चलिए आपको फटावट इसकी unboxing करके बताता हूँ, तो box में watch के अलावा, आपको यह booklet मिलने वाला है, जिसमें user manual है, और safety warranty information है, और यह charging dock दिया हुआ है, यह magnetic charging dock है, watch के पीछे यह charging points दिया हुआ है, वहाँ पर आपको इसे लेके जाना है, magnetic है, चिपक जाएगा, और इस प्रकार से आप इसमें जो battery है, उसे charge कर पाएंगे, 4999 इसका pricing है, quality काफी बढ़िया है, square-ish look के साथ में आता है, यहाँ पर matte finishing दिया हुआ है, इन फाक्ट यह जो finishing है, प्लस जो strap का color है, यह almost match होता है, एक elegant look देता है, यहाँ पर एक button दिया हुआ है, glossy finishing के साथ में, और इस button का उप्योग करके आप जो screen है, इसे activate कर सकते हैं, और फिर जो touch screen है, उसका उप्योग कर सकते हैं, या फिर यह जो button है, इसे press करते ही, menu की options आप select कर सकते हैं, वैसे अगर आपको इसे off करना है, तो इस प्रकार से भी, जो screen है, immediately off हो जाता है, यह इतना ज्यादा slim तो नहीं है, लेकिन काफी बढ़िया है, इससे आपका idea मिल का होगा, कि इसका thickness कितना है, वैसे finishing बहुत ही impressive level की है, मुझे काफी पसंद आया, और यहा strap है, इसे इस प्रकार से बनाया हुआ है, कि यह जो body है, इसके साथ में बहुत ही बढ़िया तरीके से merge हो जाता है, जाद अगर कि जो दूसरे smart watches market में available है, उन में आपको spring mechanism मिलता है, तो यहां पर वो spring mechanism नहीं दिया हुआ है, तो अगर आपको इसका strap replace करना है, तो इसी का ही यह आसानी से लग जाता है, डिजाइन के अगर बात करें तो यहां पर मैं आपको एक और चीज के बारे में बताना जाता हूँ, कि यह जो strap है, आप देख सकते हैं, कि यह जो area है, यहां से लेकर यहां तक, यह काफी मजबूर type का है, मतलब कि जो bending है, वो यहां से होता है, तो इतना जो area है, वो tough type का है, including watch का जो body है, वो भी, और इसका फाइदा यह है कि जब आप इसे हातों में पहनते हैं, तो यह जो area है, खास करके, यह दिखे, आपके हातों पर यह बहुत ही बढ़िया तरीके से fit होता है, और जो stress levels है, वो यहां से शुरू होता है, तो इतना जो curve मिलता है, उससे आपको बहुती comfortable experience मिलता है, और अगर आप इसके साथ में सोते हैं, रात को sleep को monitoring करना चाते हैं, तो उसके लिए भी बहुती बढ़िया है, आपको बहुती comfortable experience मिलने वाला है, क्योंकि ज्यादा करके जो watches होते हैं, उनमें यह जो strap है, यहीं से ही वो download किया हुआ है, उपर से निचे swipe करेंगे, तो आपको notifications मिल जाएगा, notifications को आप पढ़ सकते हैं, left to right swipe करने से, आपको physical activities है और जो unnear details है, जैसे की weather हो, या फिर SPO2, heart rate, उसके बारे में जनकारी मिल जाएगी, right to left swipe करेंगे, तो वही same details फिर से repeat होता है, और अगर आप नीच जाते हैं, या फिर ऐसी जगह पर जाते हैं, जहाँ पर अंधेरा है, तो वहाँ पर यह जो light है, काम में आ सकता है, इसके अलावा यह सारे options available है, setting का भी option है, जिसमें आप जो brightness है, या फिर जो watch faces है, उसे change कर सकते हैं, brightness को मैंने full पर रखा हुआ है, D&D, do not disturb का भी option है, वग 100 प्लस workout को monitor कर सकता है, इसमें built-in GPS भी है, तो accordingly जो GPS है, वो भी activate होता है, और यहां से आप add कर सकते हैं, आपको किस प्रकार का जो workout है, उसे करना है, अगर वो listed नहीं है तो, यह है activity, और यह है जो calories आपने burn किया हुआ है, आपको जो activity है, उसके पारे में जानकारी, heart rate, जो क ही अलग प्रकार का है, तो overall काफी changes किया हुआ है, इस watch पर, मैं इसे पहनता हूँ, SPO2 चेक करने के लिए, तो यह मेरा SPO2 लेवल को monitoring कर रहा है, और यह भी काफी accurate है, देखिए जो SPO2 options होता है, यह तरह से replacement नहीं है, जो medical devices हैं उनका, लेकिन in case अगर आपके पास कोई option हैं, तो बहुत ही important है कि, इस watch को आपको सही तरीके से पहनना है, अगर आपने इसे सही तरीके से नहीं पहना है, तो reading नहीं आने वाला है, आपको वैसे notification मिलेगा कि आपको यह watch है, इसे सही तरीके से पहनना है, इन केस अगर आपको आपका SPO2 को चेक करना है तो इस परकार से इस option में जाना है सेम चीज जो है आप हार्ट रेट के साथ में भी कर सकते हैं उसके बाद में आपको नीचे इस परकार से swipe कर रहा है measure का option मिलेगा उसके बाद में इसे आपको सही तरीके से पहनना है मैंने फिलाल इसे नहीं पहना है और यह देखे जब आप इसे सही तरीके से नहीं पहनेंगे तो आपको यह error message मिलने वाला है Xiaomi Wear करके जो application है उसे आपको आपका जो smartphone है उसमें install करना है watch के साथ में connect करना है और यहां पर भी आपको आपको जो physical activities है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी और यहां पर भी workout का option दिया हुआ है यहां से भी आप जो workout options है उन्हें enable कर सकते हैं watch से भी आप directly कर सकते हैं वैसे watch में built-in GPS दिया हुआ है तो उसका उप्योग होगा यहां पर दिखिए watch faces का option है यह local watch faces है और online watch faces भी है मतलब कि आप watch faces को download कर पाएंगे spider man के कुछ options है जो कि मैंने test किया है काफी अच्छे हैं in fact बहुत सारे जो watch faces हैं काफी amazing है मैंने यह वाला select किया हुए जो कि मैंने default रखा हुआ हुआ है मेरे लिए और इन में से आप किसी भी अन्निय watch faces को download कर सकते हैं और यहां पर दिखिए more का option है और भी add होने वाले हैं यह वाला भी काफी interesting लग रहा है incoming call का जो notifications है वो आपको मिल सकता है लेकिन जाद से जादा आप जो call है उसे cancel कर सकते हैं heart rate अगर आपको continuously monitoring करना है every 30 minutes तो आपको enable कर सकते हैं blood oxygen levels को भी अगर आपको continuously monitoring करना है तो वो भी आप set कर सकते हैं 30 minutes में मतलब 30 minutes में एक बार यह SPO2 को monitor करेगा लेकिन इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि उस दुरान आपका ज्यादा movement होना नहीं चाहिए ने तो SPO2 के लिए आपको still रहना चाहिए बट इनकेस अगर आप still है तो SPO2 reading उस समय हो जाएगा weather है camera है workout के options है और app notifications को भी आप enable कर सकते हैं मतलब की watch पर अगर आपको notifications चाहिए या नहीं आप यहां से control कर सकते हैं इसमें built-in microphone नहीं है built-in speaker भी नहीं दिया हुआ है तो आप इससे call नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर आपको कोई call आता है तो उसका alerts आपको watch पर मिल जाएगा तो यह smartwatch मुझे कैसा लगा पहली चीज तो इसका जो डिजाइन है एक देम यूनिक टैप का है जिसके बारे में मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया यह जो SPO2 है यह काफी accurate है और sleep के दोरान भी यह आपका जो SPO2 levels है इसे monitoring कर सकता है जो कि again एक बढ़िया चीज है बैटरी लाइफ भी इसकी काफी बढ़िया है अगें डिपेंड करता है कि आप इसे किस प्रकार से यूज करते हैं अगर आप जादा GPS का उप्या करेंगे तो बैटरी जल्दी ड्रेन होने वाला है और इनकेस अगर आप जादा GPS यूज ने करते हैं आवरेज तरीके से इसक इसके साथ में आप स्विमिंग भी कर सकता है अब बात करते हैं अब बात करते हैं यह जो स्मार्ट वाच है आपको कंसिस्टं रिजाल्स दे रहा है देखा जाए तो इस स्मार्ट वाच को डिजाइन है दूसरे smart watches के comparison में काफी अलग है pricing भी इसका काफी अच्छा है 4,999 इसमें always on display तो नहीं दिया हुआ है लेकिन जब आप अपने wrist को twist करेंगे तो जो screen है ये कुछ देर के लिए on हो जाता है अब तकरीबन 2 second के असपास लग जाते हैं screen को activate होने के लिए अगर आप ये product खरीदना चाहते हैं इसका link मैंने वीडियो के description में दिया हुआ है इस वीडियो को like जरू कीजिए और देखते रहे हैं